दोस्तों नमस्कार, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे videocon d2h no signal problem और videocon d2h signal setting के बारे में। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको नो सिग्नल का पूरा पूरा solution देने वाला हूं। अगर फ्रेंड्स आपने हमारा पूरा वीडियो देख लिया तो इस बात की गारंटी है कि आप 100% अपनी dish के ऊपर सिग्नल को ला सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो उन सभी दर्शकों के लिए है जिनके पास सेट मीटर या सिग्नल सेट करने का मीटर नहीं है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि बिना मीटर के आप कैसे videocon d2h का सिग्नल अपनी dish के ऊपर ला सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको ऐसा तरीका बताने वाला हूं जो कि बहुत इजी और बहुत आसान है, जिसको अगर बच्चे भी ठीक से देख लें तो फ्रेंड्स वो भी dish को सेट कर सकते हैं और अपने सेटअप बॉक्स पे सिग्नल को ला सकते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं, हमारे सामने ये d2h का बॉक्स है और इस पर फ्रेंड्स नो सिग्नल आ रहा है। आप इसके ऊपर देख रहे हैं, इस पर तो थ्री डॉट बने हुए हैं, ये तीनों नीले कलर के हैं। और जब फ्रेंड्स यहाँ पे सिग्नल होता है तो ये डॉट आपके पीले कलर के इस तरह से आपके कुछ दिखाई पड़ते हैं। अब दोस्तों मैं आपको अपनी वीडियो में केवल चार स्टेप बताऊंगा। अगर आप चार स्टेप ठीक से फॉलो कर लेते हैं तो इस बात की गारंटी है कि आपकी टीवी से नो signal problem चली जाएगी। इसके लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा, सबसे पहले फ्रेंड्स आपको रिमोट से मीनू बटन प्रेस करना होगा, तो आपके सामने इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगी। अब फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अप डाउन करके सेटअप पे आना है और सेटअप पे आने के बाद फ्रेंड्स आपको ओके बटन को प्रेस कर देना है। अब जैसे ही फ्रेंड्स आप ओके बटन प्रेस करेंगे तो आपके सामने इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगी। अब फ्रेंड्स आपको यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट के ऊपर आना है और फैक्ट्री रीसेट के ऊपर आकर के आपको यहाँ पे ओके प्रेस कर देना है। जैसे ही फ्रेंड्स आप ओके प्रेस करेंगे तो आपके सामने इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगी और आपका बॉक्स जो है रिबूट होने लगेगा, यानी कि रीसेट होना स्टार्ट हो जाएगा। इसमें फ्रेंड्स थोड़ा सा टाइम लगेगा, आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। इस तरह का रीसेट करने से फ्रेंड्स आपकी इसके अलावा और ढेर सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। अगर आपका बॉक्स हैंग करता है, बॉक्स में पिक्चर फ्रीज करती है, तो आपकी सारी प्रॉब्लम जो है ठीक हो जाएगी। दोस्तों 100% परफॉर्मेंस के लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी ध्यान से। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख पा रहे हैं बॉक्स हमारा रिबूट हो रहा है और फ्रेंड्स जैसे ही बॉक्स हमारा रिबूट होता है तो हमारे सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाती है ब्लू कलर की। अब देखिए फ्रेंड्स हमारे बॉक्स के ऊपर d2h का लोगो आ चुका है। फ्रेंड्स आपको ध्यान से देखना है, मैं वीडियो को बिल्कुल कट नहीं करूंगा और आपको डायरेक्ट इसका solution दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स हमारे साथ बने रहें आप। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको सिग्नल नीचे आपको दिखाई पड़ेंगे और उसके ऊपर विंडो में नो चैनल फाउंड लिख के आ रहा है। अब फ्रेंड्स आपको इसी विंडो को यहाँ पे रख करके आपको छोड़ देना है। अगर फ्रेंड्स आपके बॉक्स में या dish से सिग्नल आ रहे होंगे तो आपके यहाँ पे नीचे सिग्नल स्ट्रेंथ और सिग्नल क्वालिटी दोनों ही ग्रीन दिखाई पड़ेगी।
अगर यहाँ पर फ्रेंड्स सिग्नल क्वालिटी और सिग्नल स्ट्रेंथ दोनों नहीं आ रही हैं तो फ्रेंड्स आपको बॉक्स को चेक करना होगा और साथ ही साथ आपको पूरी केबल और कनेक्टर को भी चेक करना होगा। तो फ्रेंड्स चलते हैं, सबसे पहले हम कनेक्टर को निकालते हैं और कनेक्टर निकाल करके हम चेक करते हैं कि हमारे कनेक्टर में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। फ्रेंड्स आपका जो कनेक्टर है बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, उसके अंदर कोई भी रस्ट या जंग आदि की नहीं लगी होनी चाहिए। इसको फ्रेंड्स अच्छी तरह से चेक करने के बाद में आपको कनेक्टर को वापस अपने बॉक्स में लगा देना है और उसे अच्छी तरह से टाइट कर देना है। लूज आपको बिल्कुल नहीं रखना है। अगर आप लूज रखेंगे तो इस कंडीशन में भी आपको नो सिग्नल की प्रॉब्लम आती रहेगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपको छत के ऊपर आ जाना है अपनी डिश के पास में और फ्रेंड्स सबसे पहले आपको डिश का स्क्रू एंगल सेट करना है। फ्रेंड्स हर एक जगह का स्क्रू एंगल जो होता है वो अलग अलग होता है। हमारे यहाँ का माइनस फिफ्टीन है तो हम इसको क्लॉक वाइज तीन खाने पे सेट करेंगे। एक खाना फ्रेंड्स पाँच डी का होता है, इसलिए हम तीन खाने पे यानी माइनस पंद्रह पे हम इसको सेट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको कनेक्टर भी ऊपर वाला भी निकाल करके आपको अच्छी तरह चेक करना है और उसको अच्छी तरह से डिस्क के अंदर टाइट कर देना है। ये भी आपका बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। अब फ्रेंड्स आपको दो मोबाइल लेने हैं और एक मोबाइल आपको टीवी के सामने रख देना है और दूसरा मोबाइल आपको छत के ऊपर लाना है और दोनों मोबाइल में आपको वीडियो कॉलिंग करनी है और वीडियो कॉलिंग करते हुए आपको डिस्क को सेट करना है। तो फ्रेंड्स हमने एक मोबाइल टीवी के सामने रख दिया है और दूसरा मोबाइल हम छत के ऊपर लेके आ चुके हैं। अब फ्रेंड्स हम इसमें देखते हुए डिस्क को right left up and down movement करेंगे। जब फ्रेंड्स आप छत के ऊपर आएंगे तो आपको बहुत सारी डिशें लगी हुई दिखाई पड़ जाएंगी, तो आपको उसी डायरेक्शन में अपने डिस्क को ऊपर नीचे एंड दाएं बाएं घुमाना है। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं हमारी डिस्क को सिग्नल मिल चुका है। अब इसे हम डिस्क को प्रॉपर तरीके से आपको एडजस्ट करना है कि आपकी ऊपर और नीचे की दोनों लाइनें जो है अच्छी तरह से ग्रीन हो जाएं। अगर आपके ऊपर की पट्टी जो है ग्रीन नहीं आ रही तो आपको डिस्क को हल्का सा दाएं बाएं या ऊपर नीचे अलाइनमेंट करना है। आपको दोनों पट्टियों को बिल्कुल जब ग्रीन हो जाए तभी आपको छोड़ना है, अन्यथा आपके पूरे सिग्नल नहीं आएंगे और कुछ चैनलों पे आपको नो सिग्नल दिखाई पड़ता रहेगा। तो फ्रेंड्स मैं कोशिश कर रहा हूँ कि दोनों लाइनें हमारी देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ग्रीन हो चुकी हैं। अब मैं अपनी डिस्क को यहीं पे अच्छे से टाइट कर दूंगा और टाइट करने के बाद फ्रेंड्स अगर आपकी दोनों लाइनें ग्रीन नहीं होती हैं तो फ्रेंड्स आपको एल एम बी का स्क्रू एंगल हल्का सा एडजस्ट करना होगा, जिससे कि फ्रेंड्स आपकी दोनों लाइन ऊपर और नीचे की दोनों लाइनें आपकी ग्रीन हो जाएंगी। दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं हमारी ऊपर नीचे की दोनों लाइनें ग्रीन हो चुकी हैं। अब फ्रेंड्स चलते हैं हम अपनी टीवी के पास में और आपको दिखाते हैं कि अगला स्टेप आपको क्या करना होगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारी टीवी के ऊपर सिग्नल आ चुके हैं। आप फ्रेंड्स देख सकते हैं कि पूरे सिग्नल हमारे यहाँ पे ग्रीन है, लेकिन फ्रेंड्स फिर भी हमारी स्क्रीन के ऊपर नो चैनल फाउंड लिख के आ रहा है। अब आपको फ्रेंड्स रिमोट लेना है और रिमोट से आपको एग्जिट बटन प्रेस करना है, तो आप यहाँ से एग्जिट हो जाएंगे।
अब फ्रेंड्स आपके सामने इस तरह से बिल्कुल ब्लैंक स्क्रीन आएगी, तो आपको घबराना बिल्कुल नहीं है। आपको मेनू को, आपको मेनू बटन फिर से प्रेस करनी है। जैसे आप फ्रेंड्स मेनू बटन प्रेस करेंगे तो आपके सामने फिर कुछ इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगी। अब आपको फ्रेंड्स फिर से मेनू में अप एंड डाउन बटन को स्क्रॉल करके आपको सेटिंग पे आना है, सेटअप पे। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ओके कर देना है। अब फिर से फ्रेंड्स आपको फॉर्मेट फैक्ट्री पर आना है, फॉर्मेट रिसेट पे यहाँ पे आपको ओके कर देना है। जैसे आप ओके कर देंगे तो आपका बॉक्स फिर से रिसेट होने लगेगा। फ्रेंड्स आपको इस तरह अपने बॉक्स को दो बार रिसेट करना होगा। जैसा कि फ्रेंड्स देख पा रहे हैं हमारा बॉक्स रिसेट हो रहा है और जैसे ही फ्रेंड्स हमारा ये रिसेट हम कंप्लीट होगा तो हमारे बॉक्स के ऊपर चैनल आ जाएंगे। अभी मैं आपको लाइव प्रूफ इसका दिखा रहा हूँ। देखिए फ्रेंड्स हमारा बॉक्स रिसेट चल रहा है। देखिए फ्रेंड्स ये रिबूट हो रहा है और यहाँ पे नो सिग्नल करके नीली स्क्रीन आ चुकी है। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे videocon d2h का लोगो आ चुका है और नीचे हमारी बॉक्स की रिबूटिंग स्टार्ट है। दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक बटन अवश्य प्रेस कर दें। अगर फ्रेंड्स आपको कोई कमेंट करना है तो हमारे बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपको इसका उत्तर दूंगा। और फ्रेंड्स अगर आप skew एंगल अपना जानना चाहते हैं अपने यहाँ का, तो फ्रेंड्स हमें कमेंट में अपने शहर का नाम लिखें, मैं आपको आपके यहाँ का skew एंगल बताऊँगा।
दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे हमारे चैनल आ रहे हैं। फ्रेंड्स हमारे सारे चैनल लगभग आ चुके हैं। अब फ्रेंड्स हमारा बॉक्स फिर से रिबूट होगा और रिबूट होकर के फिर से ऑन हो जाएगा और हमारे चैनल चालू हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप सारे स्टेप हमारे फॉलो करते हैं और जिस तरह से हमने बताया है उस तरह से आप इसको सेट करते हैं तो आप बहुत ही आसानी से अपनी d2h dish के ऊपर आप सिग्नल ला सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम चलते हैं। देखिए फ्रेंड्स हमारा बॉक्स ये रिबूट हो रहा है।
ये देखिए ये फ्रेंड्स हमारी टीवी की स्क्रीन आ चुकी है। अब फ्रेंड्स अब आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा होगा ए सिक्सटीन डैश फोर, यानी हमारे बॉक्स में पर्याप्त बैलेंस नहीं है, आपको रिचार्ज करना होगा और आपका बॉक्स चालू हो जाएगा।